दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में हम आपको कुद्रत के खजाने में से एक ऐसे नास्ते के बारे में बताने वाले हैं जिसका अगर आप उपियोग अलग-अलग तरीके से करते हैं तो वो आपका वजन बढ़ा भी शकता है और आपको दो चीजों की आवश्यक्ता होगी नंबर वन जो है एपल हम सभी जानते हैं कि एपल सेहत के लिए बहुत फाइदेमन होता है और दूसरा है दोस्तों गज्रे यानि की गाजर गाजर दोस्तों सीत काल में बहुत आसानी से मिल जाती है और इसकी कीमत भी ज्यादा नही आप क्या करें छिलके सहीत एक अच्छा सेब ले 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 और उसी के बराबर मात्रा की आप गाजर ले ले अब इन दोनों को अलग अलग आप कद्दू कस कर ले अब आप इसको प्रती दिन सुबह खाली बेट नास्ते के समय जितना हो सके आराम से खा ले जितना आप खा सके आराम से सवेरे खा ले इसके सेवन के बाद आपको दो घंटे तक कुछ भी नहीं खाना है इस नास्ते को अगर आप सवेरे करते हैं तो एक तो ये शेरीर में शक्ति का संचार करता है साथ ही ये आपके शेरीर की आवशक चर्वी को गटाता है तो इसमें एपल है इसलिए ये खून को साफ करता है गाजर होने की वज़े से भी खून साफ होता है और सुन्दरता बढ़ती है अगर इसके उपर आप एक चमच शहर डाल देते हैं और निम्बू निचोड देते हैं तो ये और भी शक्तिशाली बन जाता है और ये वजन गटाने में अधिक शक्तिशाल अधिक सहायक बन जाता है तो ये था आपको कैसे इस्तिमाल करना है वजन गटाने के लिए चलिए आप जालेते ही वजन बढ़ाने के लिए आप कैसे इस्तिमाल कर सकते हैं अब अगर आपको वजन बढ़ाना है यही खुराग जो कि आपने सवेरे लेने के लिए बनाई है इसको दो पहर बोजन के बाद खानी है यानि कि आपको सवेरे नहीं खानी है अब इसमें आप निम्बू और शहद मत डालें क्योंकि ये वजन गटाते हैं इसलिए आप केवल गाजर और सेव का जो मिश्रन है आप उसका ही सेवन करें अगर आपका वजन निरंतर गिर रहा है और कमजूरी आपको अनुबव हो रही है तो ये उसमें अतिशाई लाप करता है गाजर और सेव इन दोनों को सर्दियों में खाना सेहत के लिए बहुत फाइदेमन होता है खास करके ये रक्त से जुड़ी परिशानियों में बहुत लाप देता है खून को बढ़ाता है दो